अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे। और इस दफ़ा मेरा vlog बहुत ज़्यादा लेट हो गया था क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, क्योंकि मैंने फेस्टुला ऑपरेट करवाया है अपने बाजू पर, तो उसकी वजह से ना मेरी काफ़ी तबीयत ख़राब थी, तो इसलिए मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सकी थी। तो यहाँ पर मैंने ऑपरेट करवा लिया है, तो काफ़ी तकलीफ़ रही थी मुझे, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देखी है मैंने और तीन चार दिन तक तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थी मैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा फ़िस्टुला कामयाब हो गया है, ऑपरेट बहुत अच्छा हो गया। तो ये यूट्यूब से मैंने एक छोटी सी वीडियो बनाई थी आप लोगों को दिखाने के लिए कि दरअसल किडनी किस तरह से वॉश होते हैं, तो उसके लिए इस तरह से बाजू पे ना ऑपरेट करते हैं, फ़िस्टुला बनाते हैं। तो ये देख सकते हैं किस तरीके से इन्होंने कट किया है। कट करने के बाद अंदर फिर इन्होंने चर्बी कट की है, मतलब अंदर दो तीन तय कट करके ये आपको वेंस नज़र आ रही होगी। तो खैर इसके बारे में मुझे ज़्यादा तो नहीं पता कि अंदर क्या करते हैं, लेकिन बहुत ही यानी कि ना तकलीफ़ देह अमल था मेरे लिए। जब मेरा ये ऑपरेट हो रहा था ना तो मुझे बहुत तकलीफ़ हुई थी। उन्होंने इंजेक्शन वगैरह लगा कर सुन किया होता है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत इंसान को फ़ील हो रहा होता है कि अंदर से यूँ लग रहा था जैसे कुछ खिंचाव हो रहा है। तो यहाँ पर है टांके वगैरह लगा के तो उन्होंने यहाँ पर पट्टी कर दी थी। तो इस तरह से ऑपरेट हुआ है मेरा फेस्टुले का।
तो यहाँ पर मेरा ऑपरेट हुआ है, जो फेस्टुला बना है दोबारा से वो यहाँ ऊपर बना है। पहले यहाँ पर निडल्स लगती थी, ये आपको निशान नज़र आ रहे हैं। और पहला फेस्टुला मेरा ये रहा, यहाँ पे पहला फेस्टुला बना था। तो यहाँ पर मेरे सिक्स स्टिचेस आए थे और ये नील देख रहे हैं आप कितना ज़्यादा बना हुआ है। और अब दोबारा से मेरा फेस्टुला यहाँ पर बना है, यहाँ पर मेरे बारह स्टिचेस लगे और अभी एक पट्टी खुल चुकी है, ठीक है। ऑपरेट करने के बाद एक पट्टी मैंने खुलवा ली थी और अब रोज़ाना डेली इसकी पट्टी घर में चेंज कर रहे हैं हम लोग और रोज़ाना डेली इसके ऊपर हम लगा रहे हैं। स्पिरिट से साफ़ करके अच्छी तरह से फिर इसके बाद हम लोग ये पट्टी कर देते हैं ऊपर। तो तकरीबन ये टांके खुलेंगे पंद्रह दिन के बाद और उसके बाद ये निडल यहाँ पर ऊपर लगें करेंगी। ये कि मुझे बहुत ज़्यादा पेन रहा है, जो शुरू के तीन चार दिन थे ना बहुत मुश्किल से मैंने गुजारे हैं। और फिर मैंने पेन किलर ड्रिप्स ली हैं, मतलब वो लगती रही थी मुझे, और वो भी मैं बताती हूँ आपको। ये दूसरे हाथ में लगवाती रही हूँ, ये आपको नील नज़र आ रहे होंगे, दो निशान भी नज़र आ रहे होंगे। यहाँ पर लगी हैं कुछ ड्रिप्स, ये आपको निशान नज़र आ रहा होगा और नील नील सा नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर लगी, यहाँ पर लगी हैं, ठीक है, क्योंकि मेरी वेंस बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, मेरी वेंस नज़र ही नहीं आती। बहुत ही मुश्किल से मुझे कोई इंजेक्शन या कोई ड्रिप लगती है तो बहुत इंजेक्शन यानी बहुत मुश्किल से नज़र आती है। तो बस दुआ करें जी अल्लाह ताला सब बीमारों को शिफा कामला अता फ़रमाए और अल्लाह ताला मुझे भी शिफा दे दे।
तो ये कि इसकी तकलीफ़ बहुत ज़्यादा होती है, आसानी से नहीं बनता। मेरी स्वेल हो गई थी पूरी बाजू, पत्थर की तरह सख्त थी और बहुत तकलीफ़ देखी है मैंने इसकी। तो बस अल्लाह ताला सबको सेहत वाली ज़िंदगी दे और अल्लाह ताला मुझे भी सेहत वाली ज़िंदगी दे और आइंदा आने वाली बीमारियों से अल्लाह ताला छुटकारा दे। आमीन सुम्मा आमीन। तो आप लोगों ने मेरे लिए भी स्पेशल दुआ करनी है, मेरे लिए क्या सब के लिए, जितने बीमार हैं सब के लिए आपने स्पेशल दुआ करनी है कि अल्लाह ताला इस रमज़ान मुबारक के सदक़े अल्लाह ताला मतलब सब बीमारों को शिफा दे दे और मुझे भी शिफा दे दे।
तो यहाँ पर शाम को अफ्तारी का टाइम हो चुका था और भाभी ने ये सब कुछ बनाया था। समोसे भाई बाहर से ले आए थे, आलू की बेसन की टिक्कियाँ और पकौड़े, फ्रूट चाट और उसके अलावा यहाँ पर चना चाट, ये सब कुछ भाभी ने बनाया था। और उसके अलावा खाने में जी कीमा आलू बनाए हुए थे। तो इतने में बाहर से बेल बजी थी तो ये हमारे पड़ोसी बहुत अच्छे हैं, मतलब हमारा मोहल्ला पूरा ही बहुत अच्छा है। कुछ ना कुछ मतलब एक दूसरे के घर में हम लोग भिजवाते रहते हैं। तो ये ट्रे हमारे बराबर वाले पड़ोसियों के घर से आई थी, पकौड़े थे, साथ में फ्रूट कटा हुआ था, इसके अलावा चना चाट था और साथ में बीफ पुलाव था। तो भाई मुझे यहाँ पर तंग कर रहा था, मुझे दे नहीं रहा था पुलाव, लेकिन खैर वो तो बीफ पुलाव खाते ही नहीं है। तो फिर आखिर मैंने और भाभी हम दोनों ने मिल के खाए थे और बहुत मज़े के बने हुए थे, बहुत मज़े का टेस्ट था। और इतना कुछ था हमारे घर में भी बना हुआ, तो फिर हमने थोड़ी थोड़ी सी सारी चीज़ें उनकी तरफ भी भिजवा दी थी। तो यहाँ पर ना मेरी पट्टी चेंज करने लगी थी भाभी, और वैसे बहुत बड़ा दिल चाहिए होता है पट्टी चेंज करने के लिए भी, और जो डॉक्टर ऑपरेट करते हैं, क्योंकि मुझसे तो देखा नहीं जा रहा था और मम्मा ने भी एक नज़र देख के तो मुँह उधर कर लिया था। और क्योंकि अभी स्टिचेस वगैरह लगे हुए थे और ये देखें कितने बारीक स्टिचेस लगाए हैं, तो ये अब ये खोलेंगे तो फिर मुझे कितनी तकलीफ़ होगी और पूरे बाजू पर नील ही नील पड़े हुए हैं। तो खैर भाभी का दिल बहुत बड़ा है जो इसकी मतलब अच्छे तरीके से सफाई करती हैं, मतलब रोज़ाना स्पीड से अच्छी तरह से साफ़ करके तो उसके बाद ना इसकी पट्टी चेंज कर देती हैं। तो मुझे बता रही थी कि देखो कितने ज़्यादा तुम्हारे नील पड़े हुए हैं। और परमा कैथ को भी तकरीबन डले हुए हो गए हैं जी दो से ढाई महीने, और उसकी भी डेली भाभी ही सफाई करती हैं रोज़ाना, स्पीड से साफ़ करके फिर उसकी भी ऊपर पट्टी इस तरह कर देती हैं। तो फेस्टुला ऑपरेट होने के ना तकरीबन चालीस दिन के बाद इस पर नीडल्स वगैरह लगती हैं, तो चालीस दिन का टाइम होता है। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह ईद के बाद नीडल्स लगना शुरू हो जाएंगी और तकरीबन चार से पाँच मैं सेक्शन करवा लूँगी नीडल लगवा कर, उसके बाद मैं परमा कैथ निकलवा दूँगी। तो परमा कैथ का भी थोड़ा सा मुश्किल प्रोसीजर है, ज़ाहिर है दोबारा से कट लगा कर और फिर वो परमा कैथ निकाल देंगे, उसके बाद दोबारा से स्टिचेस करेंगे, तो वो भी थोड़ा सा मेरे लिए तकलीफ़ देह अमल रहेगा। तो चलें आप सब लोग की इंशाल्लाह दुआएं होंगी तो अल्लाह ताला कामयाब करेगा इंशाल्लाह।
तो यहाँ पर भाई ने डिस्पोजेबल ग्लव्स भिजवा दिए थे, साथ में ये बेल्ट भिजवा दिया था। और ये बेल्ट तो आपको पता है ना, जब वो इंजेक्शन लगा रहे होते हैं, ड्रिप लगा रही होते हैं डॉक्टर्स, तो वेंस नहीं मिलती तो ये टाइट करके बांध देते हैं। तो ये भाई ने तीन चार मेरे लिए भिजवाए हैं, क्योंकि खुदा ना खास्ता खुदा ना खास्ता अगर फेस्टुले में ब्लीडिंग शुरू हो जाए तो भाई कहता है ये टाइट करके बांध दो और फ़ौरन हॉस्पिटल निकलने की कहानी करें। तो अल्लाह ना करे है कभी ये नौबत आए। तो भाई ने तीन चार भिजवाए हैं। भाई ने कहा है कि ये एक अपने पास रखना और एक घर में रखना और एक गाड़ी में।
तो बस आप सब लोग मेरे लिए दुआ करना और सब बीमारों के लिए दुआ करना और अपना भी ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।